Hello dear students, welcome to pvrstudy। तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है, आपकी क्लास ये डेली शाम को सात बजे इस समय चल रही प्रेजेंट टाइम में। आज आप पढ़ेंगे Exercise 8.2 यानी प्रश्नावली 8.2 सवाल नंबर एक। बहुत ही ध्यान से समझना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कहता है कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। चतुर्भुज का मतलब होता है quadrilateral है, ठीक है। इसमें इन जो साइड्स दी गई हैं उनका मीडियन दिया गया है, मतलब मध्य बिंदु दिया गया है, ठीक है। क्या दिया गया है? मिड पॉइंट, सॉरी मीडियन नहीं, मीडियन मतलब तो अलग हो गया, मिड पॉइंट दिया गया है। जिसमें कहता है कि पी क्यू आर और एस ये क्रमशः भुजा A D B C C D और डी ए के मध्य बिंदु हैं। यानी ये ए बी, ए बी का मध्य बिंदु पी, बी सी का मध्य बिंदु क्यू और सी डी यानी कि डी सी का मध्य बिंदु आर है और वहीं ए डी का मध्य बिंदु एस है। ये इसमें दिया गया है, क्वेश्चन में कहा भी गया है। आगे कह रहा है कि ए सी उसका एक विकर्ण है, विकर्ण मीन्स होता बच्चा डायगोनल है, ठीक है। ए सी क्या है? इस quadrilateral का एक डायगोनल है। तो कह रहा दिखाइए, दिखाइए मीन्स प्रूव कीजिए, सिद्ध कीजिए S R parallel A C. ये प्रूव करना है कि एस आर ये डॉटेड लाइन ए सी के पैरेलल है, समांतर है। और इतना ही नहीं, ये भी दिखाना है कि एस आर जो है वो इसके आधे के बराबर है ए सी के। देखो, अगर आपने ट्रायंगल पढ़ा होगा, अगर आपने ट्रायंगल पढ़ा होगा, ट्रायंगल का बेसिक कंसेप्ट प्रमेय वगैरह आपने सीखा होगा तो आपको पता होगा क्या है वो प्रमेय क्या है। ध्यान से सुन लीजिए ईमानदारी से, रूल है या प्रमेय कुछ भी मान लो ट्रायंगल का, ओ सॉरी quadrilateral का। यदि किसी चतुर्भुज में, यदि किसी चतुर्भुज में, और अगर बात करें चतुर्भुज में क्या, सॉरी त्रिभुज में, ठीक है, यदि किसी त्रिभुज में, चतुर्भुज की बात नहीं हो रही, किसी चतुर त्रिभुज में, आ, लेकिन यहाँ से आपको चीज़ें समझ में थोड़ा कम आएंगी, इसको यहाँ पे करो तो देखो, एक मिनट, एक मिनट भाई, आ, इनको अगर ऐसे बनाए हम, ये देखो तो ये कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे ना, आ, ये लो ऐसे करेंगे ना, और ये नीचे भी पूरा पूरा जाएगी, ये लो ये, और ये आपका हो जाएगा एस आर। ध्यान देना आपको क्या चीज़ मिल रहा है वो चीज़ समझना। हाँ बच्चा, ये देखो क्या एक ट्रायंगल है, आपने त्रिभुज के बारे में पढ़ा है, ये ट्रायंगल है जिसका नाम है ए डी सी, ठीक है। तो देखिए, यदि किसी त्रिभुज में, यदि किसी त्रिभुज में दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को कोई तीसरी भुजा जोड़ती है, देखो ये दो भुजा हैं ए डी और ये सी डी, इनका मध्य बिंदु है, इनका यस है, इनका आर है, तो ये दोनों के क्या है, मध्य बिंदु है, इनका मध्य बिंदु यस है, इनका क्या है, आर है। तो इसका रूल होता है कि यदि किसी त्रिभुज में दो भुजाओं के मध्य बिंदु को कोई तीसरी रेखा जोड़ती है तो वो रेखा जो उसकी एक रेखा बचती है, जैसे देखो इसका मध्य बिंदु ये है, इसका ये है, इन दोनों को जोड़ रही है, लेकिन ये रेखा सीधी सीधी बच रही ना, वो तीसरी रेखा क्या होती है, उसके समांतर होती है, और, और ये जोड़ने वाली रेखा उस तीसरी रेखा की आधी भी होती है। ये आपको दिख भी रहा होगा वैसे भी, है ना भैया, ये रूल होता है ट्रायंगल में, वैसे भी आपको दिख भी रहा है। तो इस चीज़ों को आप लिख लो तो ज़्यादा अच्छा से क्लियर हो पाएगा। चलो मैं लिख के दिखा देता हूँ ऊपर साइड में एक बार में, जो मैंने बताया इसको अच्छे से लिख लेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, समझ में ऐसे ज़्यादा अच्छा से आ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर मैं लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिए। देखिए अब ये आपको क्लियर हो गया होगा, है ना। ऊपर मैंने लिख दिया है कि फिर त्रिभुज में ऐसा रेखाखंड, रेखाखंड मतलब होता बच्चा लाइन सेगमेंट, ठीक है, कि फिर ट्रायंगल में ऐसा लाइन सेगमेंट दो, जो दो साइड को यानी कि भुजाओं के मिड पॉइंट को कनेक्ट करता है एक दूसरे से, वो तीसरी साइड के पैरेलल होगा यानी कि समांतर होगा और उसका हाफ भी होगा, आधा भी होगा। ये रूल होता है ट्रायंगल का या परिमेय होता है, जैसे भी समझ लो, इसका कंसेप्ट है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं, अतः अब इस रूल के अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं, अतः S R parallel A C ये होगा और, और S R equal one upon two A C, ठीक है। जो भी सिद्ध करना था वो चीज़ें मैंने पूरा लिख दिया, बस यही होगा। नीचे लिख दीजिए इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ, हिंदी में लिख दो अतः सिद्ध हुआ। ये आपका पहला पार्ट इसमें का हो गया। इसमें और भी पार्ट है, सिर्फ फर्स्ट पार्ट ही नहीं है, तो बच्चा आप ध्यान दो। तो इसमें तीन पार्ट हैं टोटल। चलिए आगे देखते हैं, ध्यान से देखना, बिल्कुल कहीं नहीं जाना। हाँ आगे बढ़े, चलो। सेकंड पार्ट बहुत ही आसान है। सेकंड पार्ट कह रहा बच्चा इसमें कि पी क्यू एस आर के बराबर है। क्या करना है, इसको हमें प्रूव करना है कि जो पी क्यू है, पी क्यू कौन सा पता है आपको, ये पी क्यू ये एस आर के बराबर है, इसको प्रूव करना है। देखो बहुत ही आसान है, हमने अभी अभी लिया था ट्राइंगल ए डी सी में, अभी मैंने बगल में बनाया भी था। हाँ इसमें आपने देखा था एस आर जो है ए सी के पैरेलल था ना, तो इसमें आप लिखोगे, लिखो त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में भुजा, भुजा ए बी व बी सी का मध्य बिंदु क्रमशः, भुजाएं ए बी व ए बी व बी सी के मध्य बिंदु, मध्य बिंदु क्रमशः, क्रमशः मतलब जान रहे हो सीरियल से, हाँ कौन कौन है भाई, पी और क्यू है, है ना, कौन है, पी व क्यू है।
अभी अभी ऊपर मैंने कंडीशन बताया था, जब ऐसी स्थिति बनती है कि किसी भी ट्रायंगल में, जैसे अगर इसको मैं बना दूं ए बी सी तो आपको पता है कैसे बनेगा, ये कुल मिला के ऐसे ही बनेगा। इसे अगर आप ध्यान से देखो बच्चा तो ए बी सी आपका ऐसे ही बनेगा, ये ए सी हो जाएगा और ये आपका बी हो जाएगा और यहाँ का मध्य बिंदु ये पी ये क्यू हो जाएगा, है ना। कंडीशन वही बनी ना कि किसी भी ट्रायंगल में यदि कोई रेखाखंड दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को जोड़ता है तो वो तीसरी भुजा के बराबर होता है, बराबर होता है ना, बराबर होता है, समांतर होता है, समांतर होता है, सॉरी पैरेलल होता है ना। अरे दिख भी तो रहा है ना यार, ये देखो पैरेलल है दोनों। और क्या होता है, उस तीसरी भुजा का आधा होता है। तो इसके अकॉर्डिंग हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख सकते हैं अतः ए सी पैरेलल पी क्यू या फिर पी की पैरेलल ए सी, चाहे जो भी लिख लो। हाँ, तो यहाँ पे लिख सकते हो पी क्यू पैरेलल ए सी। इतना ही नहीं, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो P Q equal P Q equal half A C, ठीक है। ये हो जाएगा आपका इक्वेशन नंबर सेकंड। अभी पहले जो कंडीशन बनी थी वहाँ पे इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना था, है ना, बना था ना बच्चा, बना था। तो equation number first and equation number second से अगर हम देखें, लिखो यहाँ पे नीचे लिख लो, समीकरण एक जो अभी ऊपर बना था वही था, समीकरण एक व दो से अगर हम करेंगे तो पी क्यू बराबर हो जाएगा किसके, एस आर के, ठीक है। हमें यही तो करना था सिद्ध ना, हो गया। अरे भाई समीकरण नंबर एक क्या बना था, अभी आपने देखा था, आ, क्या था, यस आर बराबर हाफ ए सी था, वो इक्वेशन नंबर फर्स्ट था, नहीं लिखे हो तो उस पर फर्स्ट नंबर डाल दो, ठीक है। ये सेकंड है, इसमें अगर आप देखो तो आर एच एस दोनों में one upon two A C है, दोनों इक्वेशन में वही है, था ना। तो भैया R H S R H S बराबर है तो तुम एल एच एस भी बराबर कर सकते हो, हो गया ना। ये आपका सेकंड पार्ट जो है प्रूव हो गया। चलो इसमें एक और पार्ट है, थर्ड वाला देख लो जल्दी से, फट से जल्दी करो भाई, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, वीडियो को रोक करके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, समझ में आएगा पूरा अगर आप समझोगे। ये दूसरा फिगर मैंने आपको समझने के लिए बनाया, इसको कोई बहुत ही बनाना जरूरी नहीं है। देखो बच्चा, इसमें थर्ड पार्ट जो है पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, ये प्रूव करना है, ठीक है। थर्ड पार्ट में पी क्यू आर एस कहाँ है, ये पी, ओ सॉरी ये पी तो है नहीं, ये यहाँ है, पी क्यू आर एस एक पैरेललोग्राम है, इसको प्रूव करना है। इसको मैं आपको बता दूंगा, अगर आप लोग ज़्यादा संख्या में कमेंट करके बताओगे, वैसे कर लोगे, बहुत ईजी है, है ना। जैसे आपने क्वेश्चन फर्स्ट सेकंड देखा, उसके अकॉर्डिंग अगर आप थोड़ा सा माइंड लगाओगे तो कर ले जाओगे, करके बताना नहीं आएगा आप बताना कि पार्ट थर्ड भी बता दीजिए, मैं ज़रूर बता दूंगा अगले वीडियो में, ठीक है। ए बी सी डी एक समलंब है, आ, अभी मैं आपको दिखाऊंगा फिगर कहाँ है, ठीक है। ट्रिपेजियम बोलते हैं ना इसको, जिसमें ए बी पैरेलल है डी सी के। भाई देखो हिंदी में पढ़ा रहा हूँ, इंग्लिश वर्ड कुछ कुछ बताऊंगा, ध्यान देना आप, ठीक है। ए बी समांतर है किसके, डी सी के, पैरेलल है, साथ ही बी डी एक विकर्ण है, मीन्स डायगोनल है, और ई, ई मतलब जो भुजा ई है या बिंदु ई है, वो भुजा ए डी का मध्य बिंदु है, यानी ये पॉइंट है, ठीक है, किसका, मिड पॉइंट है ए डी का।
ई से होकर एक रेखा ई बी के समांतर खींची गई है। ई से होकर के एक रेखा, आ, यहाँ पर कह रहा है ई बी के समांतर, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ है बच्चा, ये ई बी नहीं ए बी के समांतर खींची गई है। अभी मैं फिगर दिखाऊंगा। जो बी सी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है, बी सी को क्या करती है, एफ पर प्रतिच्छेद करती है। दर्शाइए कि एफ भुजा बी सी का मध्य बिंदु है। देखो फिगर देखो तो सब क्लियर होगा। अब पहले फिगर देखो, अब आप लोग फिगर देखो ध्यान से, बहुत ही प्यार से देखना, एकदम ईमानदारी से। हाँ देखो कह रहा है ये फिगर बना है, ठीक है। ए बी सी डी एक समलंब है, ए बी सी डी क्या है, एक समलंब है। इसमें यह भी कह रहा कि ए बी डी सी के समांतर है, वो दिख रहा है देखो ए बी डी सी के क्या है, पैरेलल है, दोनों ऐसे ऐसे है ना भाई, समांतर मतलब जानते हो ना, पैरेलल है। ए बी ऐसे है, डी सी ऐसे है, मतलब दोनों पैरेलल है। आगे कह रहा है साथ ही बी डी एक विकर्ण है, बी डी एक डायगोनल है, ये देखो ये डायगोनल है ना। आगे कहता है कि और ई भुजा ए डी का मध्य बिंदु है, यानी ई जो है वो ए डी का मिड पॉइंट है, ए डी मतलब ये है ना, इसका क्या है, मिड पॉइंट है। आगे कह रहा है ई से होकर एक रेखा ए बी के समांतर खींची गई है, ई से होकर एक रेखा ये ए बी के समांतर क्या है, पैरेलल है ना बच्चा, ये खींची गई है। आगे बहुत ही प्यार से देखो, आ, इतना हो गया। कह रहा कि बी सी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है, वो रेखा जो ये लाइन थी बी सी, इसको एफ पर क्या कर रही बच्चा, प्रतिच्छेद कर रही, इंटरसेप्ट कर रही ना। आगे बस हो गया। कह रहा कि दिखाइए कि एफ जो है भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, जैसे ये ई ए डी का मध्य बिंदु है, वैसे हमें दिखाना है कि एफ बी सी का मध्य बिंदु है। इसमें दो ट्राइंगल है, अगर हम डायगोनल को लेंगे देखो दो ट्राइंगल हैं, एक इधर है ये जहां मैं खींच रहा हूं, एक उधर है। चलो लिखो ट्राइंगल ए बी डी में, यहाँ पे हल यहाँ से शुरू होता है, लिखिए त्रिभुज ए बी डी में, किसमें किसमें, ए बी डी में, ध्यान देना ए बी डी में। इसमें क्या है आप ध्यान दो, ई ए डी का मध्य बिंदु है, नीचे लिखो ई कॉमा फिर ए डी का मध्य बिंदु है। भाई सिंपल सा है, क्वेश्चन में दिया है, है ना, है ये। और क्या है, और इसमें अगर आप ध्यान दो बच्चा तो ए बी के समांतर ई जी है कि नहीं, ई एफ भी है ना, सीधा सीधा पूरा पूरा ले लो। ई एफ क्या है, ए बी के समांतर है, लिख लो E F parallel A B, ये तो पूरे में ले लो तब भी है वैसे भी, ठीक है, इतना ठीक है, इसमें कोई किसी को डाउट नहीं है ना। लेकिन इसमें मैं आपको एक बात और बताने वाला हूँ, वो ध्यान दो।
वो ये है कि अगर इसमें आप ध्यान से देखिए तो इसमें आप बीपीटी का थ्योरम भी आपको याद आ रहा होगा, लेकिन वो कक्षा दस में पढ़ोगे तो यहाँ पे वो पढ़ाया नहीं जाएगा। आपको एक थ्योरम पढ़ाया होगा जिसे बोलते हैं converse of mid point theorem, है ना, उसका यहाँ पे प्रयोग होगा। चलो देखो, अब यहाँ लिखो, अगर ये कंडीशन है कि ई एफ समांतर है ए बी के, तो आप यहाँ पे कर सकते हो इफ लिए जी भुजा, भाई ये जो जी है वो भुजा किसका, बी डी का मध्य बिंदु है। अब ये प्रूफ हो गया कि भुजा बी डी का मध्य बिंदु कौन है, जी है, ठीक है, बी डी का मध्य बिंदु है, मतलब मिड पॉइंट है, इसको लिख लो। और ये क्यों है, ब्रैकेट में लिखो बाई, बाई कन्वर्स ऑफ, क्या बोलते हैं उसे, मिड पॉइंट थ्योरम, ठीक है, converse of mid point theorem. Mid point theorem अगर इसका आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन देखो, वहां पे लिंक मिल जाएगा, और अगर वहां पे नहीं मिलता है तो कमेंट करना, आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। इतना लिख लिए, इतना हो गया। अब हमने क्या किया, इसमें से ए ए बी डी लेकर के हमने जी को भी मिड पॉइंट सिद्ध कर दिया। अब हम अगला ट्रायंगल लेंगे जिसका नाम है बी सी डी, ठीक है। तो चलो लिखो, नीचे लिखो त्रिभुज बी सी डी में वही कंडीशन इधर भी है बच्चा, इसमें जी जो है बी डी का मध्य बिंदु है, लिखो जी बी डी का मध्य बिंदु है। देखो बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं तो मैं कमेंट नहीं देख पाऊंगा बच्चा, ठीक है। किरण मौर्य, मोहित, सुधांशु, अंकिता सिंह, पारुल और कौन कौन है भाई, बबीता, मुकेश, नंद किशोर, बहुत से बच्चे के कमेंट आ रहे हैं, मैं देख पा रहा हूँ, लेकिन पढ़ाने में कमेंट नहीं पढ़ा जाता है, फिर डिस्टर्ब हो जाता है। हाँ चलो इधर वाला ट्रायंगल ले लो बी सी डी। इसमें बच्चा अगर आप ध्यान दो तो ये जो भुजा है जी वो बी डी का मध्य बिंदु है, ठीक है, इतना ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप देखो तो जी एफ समांतर है किसके, सी डी के। जी एफ, ये जी एफ समांतर है किसके, सी डी के, भाई सिंपल सा है, पैरेलल है ही वो। हाँ और आगे, और हाँ यहां पर जो एक चीज लिखे हो आप ऊपर अगर चले थोड़ा सा हम, ए बी के समांतर ई एफ हम लोगों ने थोड़ा गलत लिखा है, यहाँ पे ई जी कर सकते हो आप, ठीक है, कौन, ई जी, यहाँ पे जो किए हो आप लोग बताना क्या, आप लोग क्या कहते हो, यहाँ पे ई जी होगा, चूंकि हम पूरे में तो नहीं ले रहे हैं ना, हम सिर्फ ए बी डी में अगर ले रहे हैं तो हम एफ में कहाँ जाएंगे, यहाँ पे ई जी समांतर ए बी के होगा, ठीक है, वो चलो ठीक है। अब अगर यहाँ पे देखें हम तो जी एफ समांतर सी डी के इतना हो गया, ये अगर आपके हो गया तो आप लिख सकते हो इसलिए भुजा कौन, बी सी का मध्य बिंदु एफ है, नीचे लिखो, इसलिए भुजा बी सी का मध्य बिंदु एफ है, एफ है। ब्रैकेट में लिख लो by converse of mid point theorem, नीचे लिख लो by converse of mid point theorem है। सातवां क्वेश्चन बहुत ही प्यार से पढ़ो, जैसे कह रहा वैसे कर लो। कह रहा है कि एबीसी एक त्रिभुज है, मतलब एबीसी एक ट्राइंगल है जिसका कोण सी समकोण है, मतलब एंगल सी जो है वो 90 डिग्री का है, ठीक है, समझ में आ रहा ना। आगे देखो, जितना कह रहा मैं उतना कर लेता हूँ। एबीसी एक त्रिभुज है, आ, उधर कहाँ तक दिख रहा भाई, मैं बना लेता हूँ। एबीसी त्रिभुज पहले बनाता हूँ, जैसे कह रहा वैसे करूँगा, ध्यान देना। चलो बना लेता हूँ, इधर साइड जाने दो, छोटा सा बनाता हूँ, कोई बहुत बड़ा नहीं बनाऊंगा। हम्म, ये लो, ये लो बच्चा, चलो ठीक है, ये मैंने एक त्रिभुज बना लिया जिसका नाम मैं रखूंगा एबीसी। लेकिन यहाँ पे कह रहा था कि जिसका कोण सी समकोण है, यानी हम सी यहीं पे लिखेंगे, बाकी ए और बी कहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन सी यहीं पे लिखेंगे चूंकि सी को समकोण हमें दिखाना है, ठीक है ना बच्चा, ठीक है ना बाबू। चलो अब ये क्या हो गया, एबीसी, इतना हो गया। कह रहा कि कर्ण एबी के मध्य बिंदु यम से होकर बीसी के समांतर खींची गई रेखा एसी को डी पर प्रतिच्छेदित करती है। मतलब इसकी पूरी कहानी समझो, कर्ण एबी के मध्य बिंदु यम, यानी इसका कहने का ये मतलब है कि कर्ण जो एबी का मध्य बिंदु है उसका नाम यम है, ठीक है। कह रहा है इससे होकर बीसी के समांतर खींची गई रेखा, इससे होकर बीसी यही है, इसके समांतर खींची गई रेखा जो इससे होके जाए, तो इससे होके जाने का मतलब ये है बच्चा कि ये रेखा ऐसे जाएगी, थोड़ा सीधा सीधा खींच लो बच्चा ये, ठीक है। मतलब भैया ये बीसी के पैरेलल भी हो गई, यम से होके जा भी रही है। आगे देखो कह रहा है कि एसी को डी पर प्रतिच्छेदित करती है, मतलब जहां इसको काटती इसका नाम क्या है भाई साहब, डी है, ठीक है, समझ में आ रहा ना। आगे देखो क्वेश्चन इसी में से बन रहा है, कह रहा है अगर इतनी पूरी कहानी है तो दर्शाइए, सिद्ध कीजिए, क्या सिद्ध कीजिए, भुजा, ओ सॉरी जो है डी, डी भुजा एसी का मध्य बिंदु है, ये सिद्ध करो कि डी जो है इसका मिड पॉइंट है, क्या है, मिड पॉइंट है। तो बच्चा अगर ध्यान से देखो और प्यार से देखो तो इसमें हमें सब कुछ दिख रहा है। इसमें तीन चीजें सिद्ध करनी है, वो मैं तीनों लिखूंगा, लेकिन एक एक पहले कर लो तब, ठीक है। अगर आपके पास बुक है तो ध्यान से देख लो उसमें। चलो करते हैं। देखो बच्चा इसमें दिया क्या क्या है, आप अगर ध्यान से देखो तो इसमें बहुत सारी चीजें दी गई हैं। यहाँ पर लिखो पहले दिया है, फटाफट लिखो दिया है, क्या क्या दिया है, एक त्रिभुज ए बी सी जिसका कोण सी समकोण है, इसको लिखो ये दिया है, ठीक है। एक त्रिभुज ए बी सी जिसका कोण सी समकोण है, ठीक है, और क्या दिया है, आ, कह रहा है कि ए बी के मध्य बिंदु यम से होकर बी सी के समांतर रेखा के बारे में बता रहा है, मतलब कि इसमें यम भुजा ए बी का जो है मध्य बिंदु है ये भी दिया है, कह रहा है ना। लिखो और क्या दिया है, ये पहला दिया है, पहला पॉइंट ये दिया बच्चा, दूसरा पॉइंट ये दिया है कि भुजा ए बी का मध्य बिंदु यम है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर ले रहा हूं, ठीक है, मध्य बिंदु यम है। समझ रहे हो ना क्या क्या दिया है। पहले तो हमें एक ट्रायंगल दिया एबीसी जिसका कोण सी समकोण है और भुजा ए बी का मध्य बिंदु यम दिया है, और भी कुछ दिया है, कह रहा है कोण सी समकोण है दिया है, और क्या दिया है। और हाँ ये भी तो कह रहा था कि बी सी के समांतर खींची गई रेखा यानी यम मध्य बिंदु से होकर, कुल मिला के कहने का मतलब है कि डी एम बी सी के समांतर ये भी दिया ही है, ठीक है। डी एम या एम डी लिख दो कुछ भी, एम डी समांतर बी सी, ये भी क्या है दिया है। मतलब बच्चा हमें कुल तीन पॉइंट ये दिए गए हैं, ठीक है, इसमें किसी को कोई झंझट नहीं ना। चलो अब देखो सिद्ध करना है, लिखो सिद्ध भी तीन चीजें करनी है, मैं पहला एक ही लिखूंगा और मैं एक ही करूंगा, फिर आगे बताऊंगा। चलो आ, अब आप लिखो यहाँ पे बच्चा टाइटल लिखो, सिद्ध करना है, मतलब टू प्रूफ, इंग्लिश वाले लिखेंगे टू प्रूफ, इंग्लिश मीडियम के यहाँ लिखेंगे गिवन, ठीक है, बाकी सब वही लिखना है। अब चलो इतना हो गया। सिद्ध हमें यह करना है कि डी भुजा एसी का मध्य बिंदु है, या फिर ऐसे इसको हम लिख सकते हैं, ऐसे लिख लो, सिद्ध हमें यह करना है कि भुजा एसी का मध्य बिंदु डी है, ठीक है, समझ रहे हो ना, डी है, ये हमें क्या करना, प्रूव करना है। इतना ठीक है, इसमें कोई लफड़ा कोई झंझट नहीं ना। चलो अब इसे आप लोग लिख लोगे ना, इसके बाद क्या करोगे समझो, मतलब इसके आगे क्या करना है। देखिए इसको सिद्ध करना बहुत ही आसान है। अब आप क्या लिखोगे, ये हो गया गिवन और ये प्रूफ हो गया। अब आप क्या लिखोगे बच्चा यहाँ पे, ये तो सिद्ध करना जो हो गया। आप यहाँ इंग्लिश में लिखते हैं टू प्रूफ, ठीक है, टू प्रूफ, और टू प्रूफ तो ऊपर होता, सॉरी, जो सिद्ध करना उसे टू प्रूफ लिखते हैं ना इंग्लिश में, इसे क्या लिखेंगे प्रूफ, या फिर हिंदी में शायद उपपत्ति लिखते हैं, बड़ा अजीब सा होता है हिंदी में, तो आप लोग लिख लेना। मतलब अब हम सिद्ध करने चल रहे हैं, ठीक है। तो देखो कैसे करोगे <coughs> यहाँ पर अगर ध्यान दो, त्रिभुज A B C, A B C लिखो, त्रिभुज ए बी सी में, इसमें क्या कह रहा है, इसमें मिड पॉइंट है कौन, एम, या मिड पॉइंट दिया है ना, लिखो में ए बी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु क्या है बच्चा, ए बी का मध्य बिंदु यम है, यम है। आगे क्या लिखोगे, नीचे लिखो by converse of mid point theorem, कोष्ठक में लिख लो by converse of mid point theorem. अगर इसके बारे में नहीं जानते हो तो आप कमेंट करना, मैं बता दूंगा। By converse of mid point theorem, ये D is mid point of AC लिख दो, ठीक है। नहीं दिखेगा नीचे, मैं अभी दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा रुक जाओ। D is mid point of AC, ठीक है। नीचे नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा दे रहा हूँ। ये converse of mid point theorem अगर आप नहीं जानते हो तो कमेंट करके बताना, मैं इसको बताऊंगा आपको, टेंशन नहीं लेना। ये बच्चा converse of mid point theorem आपको आनी चाहिए, ठीक है। ये प्रमेय है, ये प्रमेय ये कहती है कि अगर कोई त्रिभुज है इस तरह से और उसमें किसी भुजा के समांतर कोई रेखा खींची जाए, कोई रेखा खींची जाए और ये दिया हो कि उसका जो जहाँ पर वो रेखा प्रतिच्छेदित करेगी दो जगह करेगी, एक जगह इधर एक जगह इधर। अगर एक मध्य बिंदु दिया है, जैसे मान लो ए बी का मध्य बिंदु यम है, तो दूसरे जगह जहाँ रेखा वो प्रतिच्छेद करेगी उस लाइन का ऑटोमेटिक वो मध्य बिंदु कहलाता है। यही कहती है थ्योरम, और इसके अकॉर्डिंग ये प्रूफ हो गया कि डी क्या है, मिड पॉइंट ए सी का है। इसको हिंदी में कैसे लिखोगे भाई, मैंने कहीं इंग्लिश लिखा कहीं हिंदी, ऐसे लिखोगे by converse of mid point theorem, इसको इंग्लिश में ही लिख देना, ठीक है। कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम से डी भुजा एसी का मध्य बिंदु है, ठीक है, डी भुजा एसी का मध्य बिंदु है, ये सिद्ध हो गया। देखो हमारी क्लास ऐसी होती कि हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों तरह के बच्चे कर लें। अगर कहीं कोई आपको दिक्कत होती है कि यहाँ पे इंग्लिश लिखा है हिंदी कैसे करेंगे, हिंदी इंग्लिश कैसे करेंगे, तो बताना, कमेंट करना, मैं बता दूंगा, ठीक है, कमेंट करना आप। चलो आगे सेकंड पार्ट क्या है देखिए। देखो बच्चा सेकंड और थर्ड पार्ट में क्या क्या करना मैंने लिख दिया है। अब ध्यान से देखो, प्यार से देखो, ठीक है। इधर साइड में कह रहा है जो भी प्रूफ करना मैंने लिखा है, एम डी लंब है ए सी पर, ये हमें क्या करना है दिखाना दूसरे में। जो ये भुजा एम डी है या इसे डी एम बोलो, कुछ भी बोलो, इधर से बोलोगे तो एम डी, इधर से बोलोगे तो डी एम, इसे हमें प्रूव करना है कि ए सी पर लंब है, ए सी पर क्या है, लंब है। इसे हम कर सकते हैं बहुत ही प्यार से। आप लोग नीचे यहाँ लिख लो ऊपर साइड में, पहले ये समझ लो, अगर कोई दो रेखाएं ऐसे समांतर हैं, पैरेलल हैं, और उन पे कोई एक ट्रांसवर्सल लाइन ऐसे आती है तिर्यक रेखा, ठीक है, या फिर ये थोड़ा तिरछा है या सीधा है जैसे भी, तो जो ये एंगल होगा और ये एंगल दोनों आपस में, इनको दोनों को जोड़ेंगे तो 180 होता है। क्यों? क्योंकि ये को इंटीरियर एंगल होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं बच्चा? को इंटीरियर एंगल होते हैं। अगर इन सबका बेसिक कंसेप्ट आपको नहीं पता, को इंटीरियर क्या होता है, अल्टरनेट एंगल क्या होता है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, इनको हिंदी इंग्लिश में आप हमको बताएंगे, कमेंट करना आप, ठीक है। अभी लास्ट में नंबर भी दूंगा, आप उस पर भी डाउट कर सकते हो, जो भी चीज़ें आपके पास होंगी, कंडीशन बताऊंगा। देखो चलो अब लिखो आप इसी प्रकार, इसी प्रकार मतलब जैसे नीचे किए उसी प्रकार, ठीक है। इसी प्रकार लिखो डी एम पैरेलल है बी सी के, इसे लिखो फटाफट। इसी प्रकार D M parallel B C and A C is transversal, ठीक है, हिंदी में लिखो भाई, और ए सी तिर्यक रेखा है। क्या है बच्चा? तिर्यक रेखा है। सुनाई तो पड़ रहा है ना, डी एम समांतर है बी सी के और ए सी तिर्यक रेखा है। इतना दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो अब देखो, मैंने कहा को इंटीरियर एंगल है, यानी ये कोण और ये कोण दोनों जोड़ेंगे तो 180 अंश होता है इनका योगफल। यानी हम अगर बात करें इधर से डी सी बी, ठीक है, डी सी बी और D A M D C, इन दोनों कोणों को जोड़ेंगे तो आप इसे लिख सकते हो डी सी बी, क्या लिखोगे बच्चा, डी सी बी प्लस, समझ रहे हो कि नहीं, ये कोण देखो समझो, ये कोण और ये कोण दोनों जुड़ के क्या होंगे, ये कोई इंटीरियर एंगल है, 180 अंश बनाएंगे, तो इन्हें आप लिख सकते हो D C B plus M D C equal 180 अंश। ये क्यों होंगे, कोष्टक में लिख दो को इंटीरियर एंगल, ठीक है, को इंटीरियर एंगल, ओके। चलो अब देखो यहाँ पर अगर डी सी बी का मान देखो बच्चा तो ये 90 अंश दिया है, प्लस ये, अ, कोण एम डी सी, हाँ, बराबर 180। अगर यहाँ से हम आपको इसको एम डी सी निकालने को कहें तो आपको पता है ये 90 अंश आएगा, उधर जाके घट जाएगा, है ना, ये 90 अंश आएगा ना। और अगर ये 90 अंश आ गया बच्चा, यानी ये भी कोण अगर 90 अंश का सिद्ध हो गया तो ये प्रूफ हो गया कि ए सी पर ये डी एम लंब है। नीचे लिखो, इसलिए, इसलिए एम डी या डी एम कुछ भी लिख लो, लंब है ए सी पर, ठीक है। दूसरा भी प्रूफ हो गया। तीसरा प्रूफ करना बहुत ही आसान है, सिंपल सा है। देखो इसको भी लिख लो बच्चा। अ, तीसरा थोड़ा सा लफड़ा वाला कह रहा है, इसमें थोड़ी सी चीज़ें हमें और भी करनी होंगी। दिख रहा है ना आपको, क्लियर दिख रहा है? चलो जल्दी लिख लो, उसके बाद हम थर्ड पे चलते हैं, थर्ड वाला प्रूफ करेंगे। ध्यान से देखना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। देखिए ध्यान दीजिए, तीसरा थोड़ा सा अलग है, तीसरा में थोड़ा ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो तीसरा क्या कह रहा है बच्चा, ध्यान दो, कह रहा है कि सी एम बराबर है एम ए के, इसको सिद्ध करना है। सी एम ये बराबर है एम ए के, ये बड़ा अजीब सा है ना, सी एम का तो कोई कांटेक्ट नहीं है, तो भैया इनका हम कांटेक्ट करा देंगे, इसको हमें ऐसे मिलाना पड़ेगा, ठीक है, तभी तो हम प्रूव करेंगे ना। अब ध्यान देना, अब ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल हम सर्वांगसम सिद्ध करेंगे, कैंग्रुएंस करेंगे, तभी हम सी एम को एम ए के बराबर कर सकते हैं, है ना। यानी हम लेंगे ए डी एम और एम डी सी या सी डी एम में, ठीक है। चलो लिखो, फटाफट लिखो, लिखो लिखो जल्दी करो। त्रिभुज ए डी एम और सी डी एम में लिखो, चलो लिखो, त्रिभुज A D M, A D M and C D M में, या फिर एम डी सी में वही हुआ, हाँ, और त्रिभुज सी डी एम में। इसमें अगर आप एक बात ध्यान दीजिए, हमें कैंग्रुएंस सिद्ध करना है तो हमें भुजाओं और कोणों को बराबर दिखाने होंगे। हम्म, तो बच्चा अगर ये चीज़ आप ध्यान दो तो ये दोनों कोण नब्बे नब्बे के आपको दिख रहे होंगे ना, दिख रहे हैं ना, क्यों दिख रहे हैं कि नहीं? और हाँ एक बात और है, ए डी बराबर है डी सी के, वो भी बराबर है। कैसे? देखो ए डी और ये डी सी दोनों बराबर हैं, क्यों? क्योंकि अगर डी मध्य बिंदु है तो बराबर बराबर बांटेगा। तो यहाँ पे आप लिखो ए डी इक्वल डी सी, लिखो ब्रैकेट में, चूंकि डी भुजा ए बी का मध्य बिंदु है, डी भुजा ए बी का मध्य बिंदु है, ठीक है, लिख लो, ये बराबर होगा क्योंकि भुजा ए बी का मध्य बिंदु डी है, चाहे ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो कि डी भुजा ए बी का मध्य बिंदु है। अब मैं क्वेश्चन पे चलता हूँ, चित्र और इसको दिखाऊंगा, बाकी चीजें नहीं दिखाऊंगा, चलो टेंशन नहीं लेना। ये तो आपका बराबर हो गया। इसमें एक चीज और भी बराबर है, अगर आप ध्यान दो तो कोण डी डी दोनों बराबर हैं। कौन? ये कोण जिसको आप कह सकते हो एंगल एम डी सी, ठीक है, लिखो, या फिर ऐसे लिख सकते हो ऊपर वाले में अगर बात करें तो ए डी एम, ठीक है, लिखो angle A D M equal angle M D C, M D C, ये दोनों कोण बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि दोनों नब्बे अंश का है। कोष्टक में लिखो क्योंकि दोनों नब्बे के हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों नब्बे अंश के हैं। इंग्लिश मीडियम वाले लिख सकते हैं बोथ आर नाइन्टी डिग्री, ये हो गया। और एक बात और समझ लो भैया, बच्चा एक बात और समझ लो, ये अगर हम ले रहे हैं M D C and A M, oh sorry A D M, तो ये जो भुजा डी एम है ये दोनों में है ना, ये कॉमन है, तो आप लिख सकते हो क्या, डी एम बराबर डी एम लिख लो या एम डी बराबर डी एम लिख लो, वही हुआ। हम लिखेंगे डी एम बराबर डी एम, क्यों है बराबर, लिखो कॉमन है। क्या है बच्चा, ये कॉमन है। अब आप कह सकते हो अगर दो भुजाएं एक कोण कॉमन हो गया तो बराबर होंगे, तो क्या ये कॉन्ग्रुएंस है। अब नीचे लिखो इसलिए triangle A D M congruence to C D M, ये बराबर हो गए। क्यों हो गए, कैसे हो गए, रीजन लिखो बाई एस ए एस, मतलब साइड एंगल साइड, भुजा को भुजा कोण भुजा, भुजा कोण भुजा, सर्वांगसमता नियम से ये बराबर हो गए और सर्वांगसम हो गए। अगर ये सर्वांगसम हो गए तो हमें पता है C P C T corresponding part of congruent triangle equal होते हैं, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत कोण संगत भुजाएं बराबर होती हैं। तो सी एम बराबर हो जाएंगे एम ए के, नीचे लिखो इसलिए सी एम बराबर एम ए क्यों, रीजन लिखो बाई सी पी सी टी, मतलब अगर ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है तो इनके संगत भाग बराबर होंगे, इसलिए ये बराबर हैं। इतना हो गया, ठीक है। अब देखो बच्चा इतना तो हो गया, अब इसमें एक चीज़ और भी है। एक चीज़ और क्या है, हमने अभी ये पढ़ा था कि ये जो ए बी है, ए बी इसका मध्य बिंदु कौन है, एम है, है ना। तो यहाँ हम एक चीज़ और भी कर सकते हैं, ए एम बराबर एक बटा दो ए बी। अब कहोगे कैसे, देखो ए एम बराबर एक बटा दो ए बी, भैया ए बी का आधा ही तो होगा ना ए एम, बताओ होगा कि नहीं। अगर ये पूरा आठ सेंटीमीटर है तो ये तो चार ही होगा ना, चार होगा ना। तो आप कह सकते हो ए एम बराबर वन अपॉइंट टू हाफ, इस तरह लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो ना। फाइनल में आप ये भी लिख सकते हो कि अगर बच्चा ये सभी बराबर हैं तो यहाँ आप नीचे लिख लो फुर्सत में जो हमें करना था, इसलिए ए एम बराबर ये सी एम और बराबर one upon two A B. ये क्यों, आपने ऊपर देख लिया सारा कारण क्यों और कैसे और कब, है ना। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो चुका है। अगर यहाँ पे कोई सवाल है तो आप बताना। इसे ए एम लिखो या एम ए लिखो, दोनों का मतलब एक है, इसमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। ये भुजाओं के नाम ही तो हैं, समझ गए ना। तो यहाँ से हम सिद्ध क्या कर सकते हैं, देखो भाई सीधी सी बात है बच्चा, अगर कैंगुरियंस पार्ट बराबर हैं, हमें पता है यहाँ से कि सी एम एम ए या ए एम के बराबर है, हाँ है ना बच्चा। और यहाँ पे जो ए एम है अगर वो वन अपॉइंट टू है ए बी है, तो भैया सी एम भी तो इन्हीं के बराबर हैं, तो इन्हें हम बराबर तो कर सकते हैं ना। अगर कोई सवाल है, कोई डाउट है तो निसंकोच आप उसे कमेंट कर सकते हो, हम उसको जरूर बताएंगे, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। एक नज़र में पूरा देख लीजिए, थर्ड पार्ट मैंने कर दिया है। और हाँ, चलते चलते आपसे एक निवेदन होगा कि अगर आप नए नए चैनल पर जुड़े हैं, मतलब पहली पहली बार जुड़े हैं, तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें।